नमस्कार, Nicobar Times में आपका स्वागत है। आज हम Campbell Bay Great Nicobar Island में हैं और हमारे साथ यहाँ पर फॉरेस्ट के कुछ डीआरएम्स हैं। कल हमने आपको एक न्यूज़ स्टोरी दिखाया था जहाँ पर इन्हीं के साथ काम करने वाले कुछ डीआरएम्स ने एक अलग ग्रुप बनाकर और एक यूनियन के साथ एफिलिएशन लेकर जो फॉरेस्ट सेल डिपो है उसके सामने वो लोग धरना प्रदर्शन कर रहे थे और उनका धरना प्रदर्शन इसलिए था ताकि उनको जो है पूरे साल काम दिया जाए। Forest Department अपने डीआरएम्स को जो है सीजनल वर्कर क्लासीफाई करके उनको एक स्पेसिफिक पीरियड के बाद हटा देता है। जैसे तीन महीने के लिए काम उनसे लेता है, छः महीने के लिए लेता है, उसके बाद उनको हटा देता है, जिसकी वजह से इन डीआरएम्स का घर चलना जो है वो काफ़ी मुश्किल हो जाता है। और इसीलिए वो लोग वहाँ पर धरने में बैठे थे कि उनको पूरे साल जो है काम में लिया जाए। इसी तरह के कुछ डीआरएम्स आज हमसे भी जुड़े हुए हैं और इन डीआरएम्स का कहना है कि वो जो ग्रुप है डीआरएम्स का वो अपना इंटरेस्ट सामने रख रहे हैं, ये अपना इंटरेस्ट सामने रखना चाहते हैं ताकि ये जो काफ़ी साल से काम कर रहे हैं इनका जो पूरा इन्होंने काम किया है वो वेस्ट ना जाए और इनको भी जो है आगे पूरी पूरा साल जो है वो काम मिले। तो हमारे साथ यहाँ पर जो है जिले जी हैं जो कि एक डीआरएम में काम करते हैं, बहुत सीनियर है। सर आपसे पूछना पूछना चाहेंगे कि आप कब से जो है Forest Department में काम कर रहे हैं?
सर मैं तो कम से कम 2003 से काम कर रहा हूँ। जो सुनामी आया था उस दिन भी मैं नाइट ड्यूटी में था, ये 41 का चेक पोस्ट में था। फिर उसके बाद मेरा दो बजे से दस बजे तक ड्यूटी था, मैं दस बजे के बाद घर आ गया। उसके बाद से फिर हमको बीच बीच में लिया गया। अभी वो दो साल से मैं फॉर्म तो भर रहा हूँ, लेकिन मेरे को कोई कारणवश पता नहीं क्यों नहीं ले रहे। उसके बाद में फिर अभी भी मैं फॉर्म भरा हूँ। इस तरह मैं काम करते रहा हूँ Forest Department में।
तो 2003 से यानी कि सुनामी से भी एक साल पहले से ये जो है आ, काम कर रहे हैं Forest Department में और इसी तरह इनको बीच बीच में लिया जाता है, फिर निकाल दिया जाता है, पूरा साल जो है काम नहीं दिया जाता। इन्होंने ऐसे बताया, इन्होंने फॉर्म भी भरा है कई बार, लेकिन क्यों इनको नहीं लिया जाता इनको पता नहीं। इसी तरह यहाँ पर और भी लोग हैं, सबका अपना अपना एक कहानी है, सब अपने अपने जगह पर जो है कई सालों से काम कर रहे हैं Forest Department में और इनको भी कुछ पीरियड के लिए लिया जाता है, फिर इनको हटा दिया जाता है, जिनकी वजह से इनको जो है काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। सर आपसे जानना चाहेंगे, आपका नाम बताइए।
My self Herman.
तो हरमन जी आप ये बताइए कि वो जो एक डीआरएम्स का ग्रुप वहाँ पर बैठा हुआ है, उनके साथ आप लोग क्यों नहीं जुड़े हैं अभी तक?
सर उन लोग को हम लोग उन लोग आके हम लोग का आके सारा चीज़ लिए थे, आधार कार्ड लिए थे। फिर उसके बाद में आके उन लोग आके फिर प्रेजेंटली बोले कि जो प्रेजेंटली काम करते हैं उन लोग का नाम भेजिए, तो हम लोग का नाम को उन लोग हटा के फिर उन लोग अपना नाम आके सिर्फ भेज दिए सर।
तो इन
और उसके बाद में सर अभी आके उन लोग ऐसा बैठ गए हैं कि हम लोग को चाहिए सर। और हम लोग आके बहुत पहले से जहाँ पे जितना भी है सब आके बहुत पहले से काम करते हैं, कोई नब्बे से है, कोई बहुत साल से है सर। फिर अभी हम लोग को इससे इग्नोर कर देगा तो सर फिर हम लोग कहाँ जाएंगे सर।
तो मैं कैमरामैन को कहूँगा आपको पैन करके दिखाए। यहाँ पर जो है छब्बीस डी आर एम से Forest Department काम करते हैं। मैंने इनसे कंफर्म किया कि कितने साल से काम कर रहे हैं, कोई नया तो नहीं है, कोई इसी साल ज्वाइन किया वाला तो नहीं है। तो इनका कहना है इस तरह इसमें कोई भी नहीं है और सब लोग जो है पुराने हैं, पुराने टाइम से काम कर रहे हैं। और जिस तरह की हरमन जी ने हमको बताया कि वो जो डी आर एम का ग्रुप बैठा हुआ है, उन्होंने इनसे आधार कार्ड भी लिया, यूनियन में जुड़ने के लिए जो फ़ीस होता है वो फ़ीस भी शायद कलेक्ट किया। उसके बाद जो है इनको वापस कर दिया गया फ़ीस और आधार कार्ड का कॉपी वगैरह, क्योंकि उनको बोला गया कि जो अभी काम कर रहा है, जो एट प्रेजेंट काम कर रहा है, उनका लिस्ट भेजो। तो उन्होंने उनका लिस्ट भेज दिया और उतना ही आदमी वहाँ पर बैठा है जो प्रेजेंटली पिछले बैच में काम कर रहा था। ये लोग सब जो है ये पुराने हैं, इन्होंने कई बार Forest Department में काम किया है। इनमें से कई हैं, एक तो मैंने आपको दिखाया जो 2003 से यहाँ पे काम कर रहे हैं। सर आपसे आना चाहेंगे, आप कब से काम कर रहे हैं?
मैं 2015 से काम कर रहा हूँ।
तो आप 2015 से Forest Department में हैं, तो आ, उस ग्रुप में कितने ऐसे लोग हैं जो अभी नया ज्वाइन किया हो जिन्होंने?
मैक्सिमम उसमें 25 आदमी होगा जो जिनका अभी लेके उनको तीन महीना ही होता होगा या ज़्यादा से ज़्यादा दो महीना।
तो आप लोग का क्या मांग है, आप लोग क्या मांग करना चाहते हैं एडमिनिस्ट्रेशन से, अपने डिपार्टमेंट से, और जो यूनियन इनका लड़ाई लड़ रहा है उनसे क्या मांग करना चाहेंगे?
हमारा मांग यही है कि हमारा ये है कि हमें हमारा हक भी दे दीजिए, उनको भी निकालने का नहीं है, उनका भी रोज़ी रोटी चलना चाहिए तो उनको भी काम दीजिए। जब उनका पीरियड टाइमिंग होगा तो उनको भी वो, उनका हक मिलना चाहिए।
सर जैसे कि आप लोगों ने हमको बताया कि आप लोगों के साथ जो है एक तरीके से एक भद्दा पॉलिटिक्स खेला गया कि आप लोगों को यूनियन में आप लोग शामिल होना चाहते थे लेकिन आप लोगों को शामिल नहीं होने दे दिया गया। तो इसके बारे में आपका क्या कहना है, क्या आप लोग मांग करेंगे? क्योंकि सी पी I am का जो एक विंग है CITU, उनका जो है एफिलिएटेड यूनियन है यहाँ पर, तो आप उनसे क्या मांग करना चाहेंगे?
उनसे मांग यही करना पड़ चाहिए कि हमें भी उनका साथ जुड़ना है, उनका साथ देना है, जो मतलब जो लेबर को मिलना चाहिए हक। लेकिन जैसे हम पुराना कर रहे हैं तो हमको पहले हमको हक देना चाहिए, उसके बाद उनका जैसा तीन महीना हो रहा है, किसी का दो महीना हो रहा है, उनको भी मतलब कंटिन्यू काम दो, देने के बाद उनको उनका हक मिलना चाहिए जब उनका टाइम पूरा होगा तो।
तो यहाँ पर आप देखिए कितने सारे वर्कर्स हैं। मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा, मैं तो पूछना चाहूँगा जितने लोग आप लोग यहाँ पर 2010 के अंदर वाले हैं वो लोग अपना हाथ उठाइए। कौन कौन 2010 के अंदर जो है काम ज्वाइन करे थे? तो यहाँ पर दो लोग हैं जो 2010 के अंदर, दो तीन लोग हैं टोटल, तीन लोग हैं जो 2010 के अंदर यानी टू टू थाउजेंड टेन के, टू थाउजेंड से टू थाउजेंड टेन के अंदर जिन्होंने काम ज्वाइन किया Forest Department में। 2010 से 2015 वाला आप लोग कौन कौन है यहाँ पे, कितने लोग हैं?
नहीं, आप लोग आप लोग बता दीजिए। दो हज़ार दो हज़ार दस से दो हज़ार पंद्रह, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस लोग हैं। और 2015 से 20 के बीच में
वो तो सब रहे।
तो यहाँ यहाँ पर जितने लोग हैं, ये इन्होंने जो है Forest Department में काम जो है 2020 से पहले ही ज्वाइन किया है या 2020 में ज्वाइन किया है। और इनका कहना है कि किसी का हक ना मारा जाए, उनको जो हक मिलना चाहिए उनको मिले, जो दूसरा पार्टी जो एजिटेशन कर रहा है ग्रुप बना के, और इनको जो इनका हक मिलना चाहिए इनको वो हक भी मिले। हम सर से जानना चाहेंगे, सर आप भी काफ़ी सालों से काम कर रहे हैं Forest Department में, तो आप बताइए क्या क्या आप लोगों को प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है इस तरह से जो Forest Department आप लोगों को निकाल देता है तो थोड़े थोड़े पीरियड में, तो क्या क्या आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है?
प्रॉब्लम ये है ना सर कि अगर हम लोग छः महीना करके छः महीना घर में बैठेगा मतलब कहीं भी काम पे जाएगा तो वहाँ ना वो एक ही कहना है कि छः महीने के बाद तो आप तो चला जाएगा वापस, हम तो कंटिन्यू काम नहीं दे सकता आपको। फिर हम लोग क्या करें, घर में आके बैठ जाना है। उसी वजह से हम लोग को तो प्रॉब्लम तो होता ही है। डिपार्टमेंट अगर सोचे तो हमें कंटिन्यू करने से बहुत बेहतर रहेगा।
तो ये आप लोगों का साथ जो मतलब इस तरह पॉलिटिक्स हुआ, जो आप लोग यूनियन नहीं ज्वाइन करने दिया गया, ये क्यों हुआ? आप लोगों ने क्या बात किया किसी से और क्या आप लोगों ने अप्रोच किया कि इस तरह हम लोगों के साथ किया गया, किसी को बताया आप लोगों ने यूनियन के लिए?
जी, मैं यूनियन वाले से बात करा सर, दो तीन बहुत बार फ़ोन करा है, हफ्ता में एक बार तो मैं करता हूँ। तो मैं पूछता हूँ कि हमें कब ज्वाइन करेगा, बताएंगे बताएंगे, सिर्फ इतना ही कहना है कि आज नहीं तो कल, एक हफ्ता वेट करिए मैं बताऊँगा। एक हफ्ता का दोबारा फ़ोन करिए, फिर वही कहना है कि बताएंगे सिर्फ।
तो यहाँ पर देखिए ये लोग सब जो है CITU का यूनियन जो है वो ज्वाइन करना चाहते हैं, लेकिन इनको जो है उससे अछूता रखा जा रहा है, इनको जो है वहाँ पर ज्वाइन नहीं करने दिया जा रहा है। पता नहीं इसके पीछे रीज़न क्या है, पर ये लोग ज्वाइन करना चाहते हैं। और जैसे कि अभी इन सब ने हाथ उठाए, इनमें से जितने भी लोग हैं इन्होंने 2020 से पहले जो है डिपार्टमेंट ज्वाइन किया है। कई लोग एक ने तो 2003 में ज्वाइन किया, सुनामी से भी पहले। उसके बाद भी जो है काफ़ी लोग हैं जिन्होंने 2010 तक ज्वाइन किया है, जिन्होंने 15 तक। तो यहाँ पर सभी लोग जो है वो पुराने लोग हैं और इन्होंने Forest Department में अपना पूरा एक तरीके से लाइफ दे दिया है। भले ही वो साल में जो है कुछ महीने Forest Department में काम करते हो, लेकिन अपना पूरा ज़िंदगी इन्होंने Forest Department के सहारे ही अपना जो है गुजारा किया है। साथ ही साथ Forest Department को अपना पूरा ज़िंदगी दे दिया है काम करते हुए, लेकिन फिर भी जो है इनको यूनियन जो है अपने अंदर शामिल नहीं कर रही। इसके पीछे किस तरह का पॉलिटिक्स है, क्या रीज़न है इसका, ये जो है ये अब तक सामने नहीं आ रहा है। लेकिन जो भी अभी जो फ्रेश बैच वहाँ पर काम कर रहा था, जिसमें इनका कहना है काफ़ी ऐसे लोग हैं जो कि नए हैं, जिन्होंने एक साल पहले ही ज्वाइन किया है, दो साल पहले, तीन साल पहले ज्वाइन किया है, इस तरह भी लोग हैं। और वो लोग जो है यूनियन के साथ है, यूनियन ने उनको अपने साथ ले लिया है और उनका जो है लड़ाई लड़ रहा है, पर इनका लड़ाई लड़ने वाला कोई नहीं है, इनका ये कहना है। और इनका यही मांग है कि इनको भी साथ में लिया जाए, या तो इनको साथ में यूनियन में लिया जाए, या तो डिपार्टमेंट जो है इनका हक जो है वो जो भी कोर्ट केस होता है या जो भी है इनका हक भी जो है सामने रखे ताकि इनका कोई नुकसान ना हो, ये भी जो है पूरे साल जो है Forest Department में काम कर सके। इनका एक ही मांग है कि ये पूरे साल जो है Forest Department में काम कर सके ताकि इनका जो है घर चल सके, इनको जो है पूरे साल जो है रोज़गार मिल सके। तो हमारे साथ जो डीआरएम्स हैं उनका ये भी आरोप है डिपार्टमेंट पे कि डिपार्टमेंट जो है एक ही फैमिली से जो है कभी दो कभी तीन लोगों को भी एक साथ जो है काम में ले लेता है और ये लोग सब मिलकर जो है एक साथ काम करते हैं और डिपार्टमेंट जो है इनके साथ जो है पक्षपात करता है। कभी तीन लोगों को एक फैमिली से लेना, मतलब तीन लोग एक ही फैमिली से एक ही डिपार्टमेंट में एम्प्लॉयड हैं, क्योंकि इनके पास पावर है, ये लोग लोकली जो है डीआरएम सेलेक्ट करते हैं, तो ये लोग इस तरह से ले लेते हैं कि एक ही फैमिली से मल्टीपल मेंबर जो है काम करते हैं। साथ ही साथ इनका ये भी आरोप है कि नाम चेंज करके भी काम होता है। जैसे अगर कोई डीआरएम है, वो एक टर्म उन्होंने काम कर लिया छः महीना का, उसके बाद क्या करते हैं उनका फैमिली का कोई दूसरा मेंबर का नाम जो है चढ़ा देते हैं, लेकिन काम जो है वही डीआरएम करता है। मतलब फिजिकली काम वही कर रहा है लेकिन फैमिली का कोई और मेंबर का नाम चढ़ा देता है, तो रिकॉर्ड में जो है कोई और मेंबर काम कर रहा है और जो फिजिकल ऑन ग्राउंड कोई और मेंबर काम कर रहा है। साथ ही साथ इनका ये भी आरोप है कि दूसरे डिवीज़न से जो है दूसरे डिवीज़न में नाम चढ़ाकर भी, मतलब ये जो है Forest Department का निकोबार डिवीज़न है, जो प्रेजेंटली ग्रेट निकोबार यहाँ पर आता है, निकोबार डिवीज़न है और ये पूरा निकोबार डिस्ट्रिक्ट निकोबार डिवीज़न में आता है। लेकिन इनका आरोप यह है कि कोई और डिवीज़न, जैसे कि सपोज़ बाराटांग डिवीज़न हो गया या कोई भी और डिवीज़न में जो है वर्कर्स का नाम वहाँ पर चढ़ाते हैं लेकिन काम वो यहाँ पर करते हैं। ये इसीलिए होता है क्योंकि Forest Department की जो स्टाफ है, जो है यहाँ पर जो उच्च अधिकारी है Forest Department के, उनका कोई फेवरेट एम्प्लॉय होता है जिनको उनको काम देना पड़ता है। तो यहाँ से उनको अगर नहीं ले पाते तो वो लोग कोई दूसरा डिवीज़न में उनका नाम चढ़ा देते हैं, वहाँ से उनका सैलरी बनता है लेकिन काम वो लोग यहाँ करते हैं। तो इस तरह का पक्षपात इन सबके साथ चल रहा है। कुछ कुछ लोग हैं जो पूरा टर्म जो है काम कर लेते हैं, मतलब पूरा साल जो है वो काम करते हैं, छः छः महीना करके दो बार काम कर लिया, पूरा साल ख़त्म हो गया। या तो वो लोग एक बार अपना नाम से काम करते हैं, एक बार अपना किसी फैमिली मेम्बर का नाम से काम करते हैं, या तो एक बार यहाँ पर अपना नाम से काम करते हैं और एक बार दूसरा कोई डिवीज़न में अपना नाम डलवा कर यहाँ पर काम करते हैं। तो इस तरह होता है और इस तरह का पक्षपात जो है डिपार्टमेंट इन डीआरएम्स के साथ जो है करता है। और ये लोग यही चाहते हैं कि जो भी हो फ्री एंड फेयर हो, मतलब सबके लिए सबको जो है इक्वल अधिकार दिया जाए, सबको जो है पूरे साल काम किया जाए, काम दिया जाए और किसी का जो है हक ना मारा जाए। जो डीआरएम्स दूसरे ग्रुप के हैं उनका ये कहना है उनको भी जो है उनका हक जो मिलना है मिलना चाहिए और इनको भी जो है इनका हक मिलना चाहिए। साथ ही साथ ये गुहार लगा रहे हैं वो यूनियन से जो यूनियन ने उस दूसरे डीआरएम के ग्रुप को एफिलिएट किया है जो CITU का यूनियन है उनसे भी, क्योंकि इन्होंने भी जो है उनको आधार कार्ड सबमिट किया था, उनको जो है जो फ़ीस होता है, जो पैसा होता है वो भी सबमिट किया था, लेकिन वो सब इनको वापस कर दिया गया, इनको नहीं लिया गया, जबकि ये काफ़ी पुराने टाइम से काम कर रहे हैं। इन्होंने जो है 2003 से यहाँ पर लोग हैं जो काम कर रहे हैं और ये लोग 2020 से पहले ही ये लोग सब जो है रिक्रूटेड है Forest Department में। Forest Department में उन्होंने काम करना शुरू किया, कोई भी नया आदमी नहीं है, तो इनको भी जो है साथ में लेना चाहिए। जो फ्रेश बैच वाले वहाँ पर बैठे हुए हैं, जो लास्ट जिन्होंने काम किया था उन्हीं को जो है यूनियन के साथ एफिलिएट किया गया। इन्होंने कई बार जो है यूनियन से भी गुहार लगाई कि हमको भी एफिलिएट किया जाए, पर यूनियन ने नहीं किया। ये जो भी रीज़न है उसके पीछे किसी का हक जो है वो ज़ाया ना जाए, किसी को जो है तकलीफ़ इसलिए ना दिया जाए क्योंकि वो जो है लेटेस्ट बैच में नहीं काम कर रहे थे और पुराने बैच में काम कर रहे थे। पुराने लोग हैं, पूरा ज़िंदगी अपना Forest Department को दिया है, तो इनका हक जो है डिपार्टमेंट को भी देखना चाहिए। साथ ही साथ जो यूनियन है जो यहाँ पर काम कर रहे हैं उनको भी बिना पक्षपात के सबको सबका जो है हक कोर्ट के सामने रखना चाहिए, सबका हक जो है डिपार्टमेंट के सामने रखना चाहिए। धन्यवाद।